हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों, आज के वीडियो में time and work शुरू करने वाले हैं। दोस्तों, अगर time and work में आपको कुछ भी नहीं आता है तो भी ये वीडियो देखिए। आज के बाद दोस्तों आपको कभी प्रॉब्लम नहीं होगा ऐसे प्रश्नों को बनाने में। तो दोस्तों, वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए और वीडियो को ध्यान से देखिए। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों, फर्स्ट प्रश्न है, यदि ए तथा बी किसी काम को क्रमशः 12 तथा 24 दिनों में समाप्त करते हैं तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे? देखिए दोस्तों, ये प्रश्न क्या कर रहा है। प्रश्न का कहना है कि ए तथा बी किसी काम को अलग अलग 12 दिन में और 24 दिनों में समाप्त करता है। ए जो है उस किसी काम को 12 दिनों में करता है और बी जो है किसी काम को 24 दिनों में करता है। तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे? दोस्तों, ऐसे प्रश्नों को किस प्रकार से बनाएंगे, इसका कॉन्सेप्ट जानिए। दोस्तों, क्या कह रहा है, ए जो है किसी काम को 12 दिनों में समाप्त करता है और बी जो है दोस्तों किसी काम को 24 दिनों में समाप्त करता है। तो क्या करेंगे दोस्तों, इसको सबसे पहले इसमें टोटल काम निकाल लेंगे कि कितना काम को ए जो है 12 दिनों में करता है और कितना काम को बी 24 दिनों में करता है। तो क्या करेंगे दोस्तों, इस 12 और 24 को दोनों का एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम निकल के जो आएगा दोस्तों वही टोटल काम होगा। तो 12 और 24 को जब एलसीएम लेंगे दोस्तों तो 24 निकल के आएगा, ठीक है। यानी कि दोस्तों ए जो है 12 दिन में ये 24 काम करता है और बी जो है दोस्तों 24 दिन में इसी 24 काम को करता है। तो दोस्तों एक बात आप बता सकते हैं कि ए जो है 12 दिन में 24 काम करता है तो एक दिन में कितना काम करता होगा? इस 24 में दो से भाग दे दीजिए, यानी कि दो काम करता होगा एक दिन में ए। और दोस्तों बी जो है इस 24 काम को करने में 24 दिन का समय लेता है, तो एक दिन में कितना काम करता होगा? एक दिन में दोस्तों एक काम करता होगा, इस 24 में इस 24 से भाग दे दीजिए, एक हो जाएगा, ठीक है। यानी कि दोस्तों ए जो है एक दिन में दो काम करता है और बी जो है दोस्तों एक दिन में एक काम करता है। इतना तक आप समझ गए होंगे। इसके बाद क्या कर रहा है दोस्तों, देखिए, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। तो दोस्तों देखिए, टोटल काम है 24, ठीक है, और ए एक दिन में दो काम करता है, बी एक दिन में तीन काम करता है। अगर दोनों मिल जाएगा दोस्तों तो एक दिन में कितना काम करेगा? अगर दोनों दोस्तों मिल जाएगा तो एक दिन में दो एक तीन काम करेगा, ठीक है। और टोटल काम है दोस्तों 24, तो यही कह रहा है कि दोनों मिलकर उस काम को कितना दिनों में करेगा। तो दोस्तों दोनों मिलकर के इस 24 काम को कितना दिनों में करेगा? जब एक दिन में दोस्तों तीन काम करता है तो 24 काम करने में इसे कितना दिन का समय लगेगा? 24 में दोस्तों इस तीन से भाग दे दीजिए, क्या हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि दोस्तों दोनों मिलकर के इस 24 काम को 8 दिनों में समाप्त कर देगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को आप समझ पाए होंगे। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 8। दोस्तों ऐसे प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से बनाना है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, राम किसी काम का दो बट्टा तीन भाग छह दिनों में समाप्त करते हैं और श्याम उस काम को 18 दिन में समाप्त करते हैं, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे?
तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों को किस प्रकार से बनाएँगे, देखिए सबसे पहले देखिए दोस्तों, राम जो है किसी काम का दो बट्टा तीन भाग, राम जो है दोस्तों किसी काम का दो बट्टा तीन भाग को छह दिनों में समाप्त करता है। यानी कि दोस्तों पूरा काम को छह दिनों में नहीं समाप्त करता है। अगर तीन काम है तो उसमें से दो काम करने में ये छह दिन का समय लेता है। यही कह रहा है कि राम किसी काम को दो बट्टा तीन भाग छह दिनों में समाप्त करता है। तो दोस्तों ये पूरा काम को करने में कितने दिन का समय लगेगा? अगर दो काम को करने में छह दिन का समय लेता है तो दोस्तों तीन काम को करने में कितना दिन का समय लगेगा? इस दो से दोस्तों इस छह में भाग दे दीजिए, तीन बार में लगेगा। उस तीन से दोस्तों इस तीन में गुना कर दीजिए, क्या हो जाएगा? तीन तीन नौ। यानी कि दोस्तों राम जो है टोटल काम करने में नौ दिन का समय लेता है। जो काम होगा उस काम को करने में नौ दिन का समय लेता है। और दोस्तों श्याम उस काम को करने में अठारह दिन का समय लेता है। जिस काम को करने में राम नौ दिन का समय लेता है उसी काम को करने में दोस्तों श्याम जो है अठारह दिन का समय लेता है। अब दोस्तों प्रश्न देखिए बन गया। इसके बाद क्या कर रहा है, दोनों मिल करके उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। तो सबसे पहले क्या कीजिए दोस्तों, इस नौ अठारह का एलसीएम ले लीजिए, आपको टोटल काम निकल के आ जाएगा कि कितना काम को राम नौ दिनों में कर रहा है और कितना काम को अठारह दिन में श्याम कर रहा है। तो नौ और अठारह को दोस्तों एलसीएम लेंगे तो अठारह एलसीएम आएगा, ठीक है। ये दोस्तों अठारह क्या निकल के आएगा, जो दोस्तों एलसीएम निकल के आएगा वह टोटल काम हो जाएगा। कहने का मतलब दोस्तों राम जो है नौ दिन में इस अठारह काम को करता है, ठीक है, और श्याम दोस्तों इसी अठारह काम को अठारह दिनों में करता है। तो दोस्तों एक बात आप बता सकते हैं कि राम अगर अठारह काम करने में नौ दिन का समय लेता है तो एक दिन में कितना काम करता होगा? इस अठारह में नौ से भाग दे दीजिए दोस्तों, क्या हो जाएगा, नौ दूना अठारह दो बार में लगेगा। यानी कि दोस्तों राम जो है एक दिन में दो काम करता होगा, तभी नौ दिन में अठारह काम करता है, ठीक है। उसी प्रकार से दोस्तों श्याम अगर अठारह काम करने में अठारह दिन का समय लेता है तो एक दिन में कितना काम करता होगा, इस अठारह में इस अठारह से भाग दे दीजिए, एक बार में लगेगा। यानी कि दोस्तों श्याम जो है एक दिन में एक काम करता होगा, तभी अठारह काम करने में उसे अठारह दिन का समय लगता है, ठीक है। इतना दोस्तों आप कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों क्या कर रहा है, दोनों मिलकर उस काम को कितना दिनों में समाप्त करेंगे। किस काम को दोस्तों, इसी अठारह काम को दोनों जब मिल के करेगा तो कितना दिनों में करेगा। तो देखिए एक दिन में राम एक दो काम करता है और श्याम एक काम करता है, अगर दोनों मिल जाएगा दोस्तों तो एक दिन में कितना काम करेगा, तीन काम करेगा। जबकि टोटल काम है दोस्तों अठारह, तो अठारह काम करने में इस दोनों को कितना दिनों का समय लगेगा। जब एक दिन में तीन काम करता है तो अठारह काम करने में दोस्तों अठारह में तीन से भाग दे दीजिए, तीन छह अठारह, यानी कि दोस्तों दोनों मिलकर के जब इस अठारह काम को करेगा तो छह दिनों में कर लेगा दोस्तों, ठीक है, छह दिनों में। तो कौन सा ऑप्शन दोस्तों इसका मैच कर रहा है, ऑप्शन ए इसका मैच कर रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्न को भी आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे।
दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, ए तथा बी मिलकर किसी काम को 16 दिन में करते हैं। ए अकेले उस काम को 24 दिन में करते हैं तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में करेंगे? ठीक है दोस्तों, देखिए कैसे बनाएँगे इस प्रश्नों को। क्या कर रहा है, ए तथा बी मिल करके किसी काम को सोलह दिनों में करते हैं, यानी कि दोस्तों ए और बी मिल जाता है, ठीक है, और किसी कामों को जो काम होगा इसको सोलह दिनों में समाप्त कर देता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्या कर रहा है, ए अकेले उस काम को चौबीस दिनों में समाप्त करते हैं। ए बी दोस्तों दोनों मिल करके करता है तो सोलह दिनों में समाप्त करता है, और ए अकेले जब करता है दोस्तों तो इसको चौबीस दिनों का समय लग जाता है। तो पूछ रहा है दोस्तों तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे? तो क्या कीजिए दोस्तों, सबसे पहले 16 और 24 का एलसीएम लेकर के टोटल काम निकाल लीजिए। तो 16 और 24 का दोस्तों एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, 16 और 24 को एलसीएम लेंगे दोस्तों तो 48 हो जाएगा, ठीक है। यानी कि दोस्तों ये जो 48 एलसीएम निकाल के आया ये टोटल काम निकल के आ गया, ठीक है। इसी 48 काम को ए और बी मिलकर के जब करता है तो 16 दिन का समय लगता है, और इसी 48 काम को ए अकेले करता है तो 24 दिनों में करता है, ठीक है। तो दोस्तों एक बात बताइए, जब ए बी मिल करके 48 काम को 16 दिनों का समय लेता है करने में, तो एक दिनों में कितना काम करता होगा? तो इस 48 में 16 से भाग दे दीजिए, क्या हो जाएगा, सोलह या अड़तालीस, तीन हो जाएगा। यानी कि दोस्तों ए और बी मिल करके एक दिन में तीन काम करता है, ठीक है, ये एक दिन का काम निकल गया। और दोस्तों ये जो है 48 काम करने में 24 दिनों का समय लेता है जब अकेले करता है तब, तो एक दिन में कितना काम करता होगा ये? दोस्तों ये जो है एक दिन में 48 में 24 से भाग दे दीजिए, क्या हो जाएगा, चौबीस दूना अड़तालीस। यानी कि दोस्तों ये जो है अकेले एक दिन में दो काम करता होगा। तो आपसे पूछा जा रहा है तो बी अकेले उस काम को कितनों दिनों में समाप्त करेंगे? किस काम को दोस्तों, इस 48 काम को बी कितने दिनों में समाप्त करेंगे? तो देखिए दोस्तों बी एक दिन में कितना काम करता है, जब दोनों मिल करके दोस्तों करता है तो तीन काम करता है, जबकि दोस्तों ए अकेले एक दिन में दो काम करता है। जब दोनों मिल करके कर, तीन काम करता होगा तो बी कितना काम करता होगा, बी एक एक काम करता होगा, ए दो काम करता होगा। यही ना है दोस्तों, ए जो है एक दिन में दो करता है और दोनों मिल करके तीन करता है। इसका मतलब दोस्तों बी एक दिन में एक के काम करता है, यानी कि दोस्तों बी जो है एक दिन में एक के काम करता है, ठीक है। और टोटल काम है दोस्तों 48। तो दोस्तों यही कह रहा है कि बी अकेले इस काम को कितना दिनों में समाप्त करेगा। जब दोस्तों एक दिन में एक काम करता है तो 48 काम करने में कितना दिन का समय लगेगा, 48 दिन का समय लगेगा, ठीक है। इस 48 में एक से भाग देंगे दोस्तों तो 48 होगा, ठीक है। तो दोस्तों बी उस काम को 48 दिनों में समाप्त कर देगा। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन बी इसका मैच कर रहा है। दोस्तों ऐसे प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से बनाना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, ए बी तथा सी किसी काम को 10, 15 तथा 12 दिनों में समाप्त करते हैं तो तीनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे? देखिए दोस्तों यहाँ पे तीन व्यक्ति है, ठीक है। ए है, बी है और सी है, तीनों जो है दोस्तों अकेले अकेले काम करता है तो किसी काम को ए जो है दस दिनों में कर लेता है, बी जो है दोस्तों पंद्रह दिनों में समाप्त करता है और सी जो है दोस्तों बारह दिनों में समाप्त करता है, ठीक है। तीनों जो दोस्तों किसी काम को करता होगा तो अकेले अकेले दस दिन को एक को समय लगता है, एक को पंद्रह दिन को, एक को बारह दिन को, ठीक है। तो कह रहा है कि तीनों मिलकर अगर इस काम को करेगा तो कितना दिनों में समाप्त करेगा। तो सबसे पहले क्या कीजिए दोस्तों, कितना भी व्यक्ति रहेगा सभी को एलसीएम ले लीजिए, सभी को दस पंद्रह बारह को जब एलसीएम लेंगे दोस्तों तो टोटल काम निकल के आ जाएगा। तो 10 15 और 12 को जब एलसीएम लेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, 60 एलसीएम निकल के आ जाएगा। ये जो एलसीएम जो निकल के आया दोस्तों ये टोटल काम निकल के आ गया, ठीक है। यानी कि दोस्तों इस 60 काम को ए जो है 10 दिनों में करता है, बी जो है दोस्तों इस 60 काम को 15 दिनों में करता है और सी जो है दोस्तों इसी 60 काम को 12 दिनों में करता है। तो दोस्तों एक बात बताइए, जब 60 काम करने को एक को 10 दिन का समय लगता है तो एक दिन में कितना काम करता होगा? 60 में दोस्तों इस 10 से भाग दे दीजिए ए वाले से, तो क्या हो जाएगा 10 छक्के 60, यानी कि दोस्तों ए जो है एक दिन में 6 काम करता है। उसी प्रकार से दोस्तों इस 60 काम को करने में बी को 15 दिन का समय लगता है तो 15 से 60 में भाग दे दीजिए, यानी कि एक दिन में बी 4 काम करता होगा। और सी दोस्तों कितना काम करता है एक दिन में, 60 में 12 से भाग दे दीजिए, एक दिन का काम निकल जाएगा, तो यानी कि 5 काम करता होगा। तो कह रहा है दोस्तों तीनों मिलकर के उस काम को कितना दिनों में समाप्त करेंगे। तो एक बात बताइए, तीनों जो है एक दिन में एक छह काम करता है, एक चार और एक पांच, जब तीनों मिल जाएगा दोस्तों तो एक दिन में कितना काम होगा, छह चार दस पाँच पंद्रह, यानी कि दोस्तों तीनों अगर मिल जाएगा तो एक दिन में पंद्रह काम होगा, ठीक है। जबकि दोस्तों टोटल काम है साठ, ठीक है। यही कह रहा है दोस्तों तीनों मिल करके उस काम को कितना दिनों में पूरा करेगा, यही साठ काम के बारे में बात कर रहा है। तो एक दिन में जब तीनों मिलकर के पंद्रह काम कर रहा है, टोटल काम है साठ, तो साठ काम करने में कितना दिन का समय लगेगा, इस साठ में पंद्रह से भाग दे दीजिए, साठ में दोस्तों पंद्रह से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, पंद्रह चौका साठ, चार बार में लग जाएगा। यानी कि दोस्तों तीनों मिलकर के इस काम को चार दिनों में कर लेगा। तो कौन सा ऑप्शन दोस्तों मैच कर रहा है, ऑप्शन ए इसका मैच कर रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूं इस प्रश्नों को भी आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। दोस्तों ऐसे टाइप के प्रश्न आपको एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए दोस्तों एक और प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, ए बी तथा सी किसी काम को पांच दिनों, दस दिनों तथा पंद्रह दिनों में समाप्त करते हैं, तो बी और सी मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। सबसे पहले लिख लीजिए दोस्तों, ए कितना दिनों में समाप्त करता है, पांच दिनों में, ठीक है। बी दोस्तों कितना दिनों में समाप्त करता है, दस दिनों में, और सी दोस्तों पंद्रह दिनों में समाप्त करता है। यही कह रहा है कि एक बी सी किसी काम को पांच, दस, पंद्रह दिनों में समाप्त करते हैं। तो क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले इस तीनों का एलसीएम ले लीजिए तो टोटल काम निकल के आ जाएगा।
दस, पाँच और पंद्रह का एलसीएम लेंगे दोस्तों तो तीस निकल के आ जाएगा। ये जो दोस्तों तीस एलसीएम निकल के आया, ये दोस्तों टोटल काम निकल के आ गया, यानी कि तीस काम को करने में ए को पाँच दिन का समय लगता है, इसी तीस काम को करने में बी को दस दिन का समय लगता है और इसी तीस काम को करने में सी को पंद्रह दिन का समय लगता है। दोस्तों एक बात बताइए, अगर तीस काम करने में ए को पाँच दिन का समय लगता है तो एक दिन में कितना काम करता होगा? इस तीस में पाँच से भाग दे दीजिए, क्या हो जाएगा? पंचक तीस, यानी कि दोस्तों ये जो है एक दिन में छह काम करता होगा, तभी ना तीस काम करने में पाँच दिन का समय लेता है। उसी प्रकार से दोस्तों तीस काम करने में बी को दस दिन का समय लगता है तो एक दिन में कितना काम करता होगा? तीस में दस से भाग दे दीजिए, दस तिया तीस, यानी कि दोस्तों बी जो है एक दिन में तीन काम करता होगा। और सी दोस्तों एक दिन में कितना काम करता होगा? तीस में पंद्रह से भाग दे दीजिए, पंद्रह दूना तीस, यानी कि दोस्तों सी जो है एक दिन में दो काम करता होगा, तभी ना तीस काम करने में पंद्रह दिन का समय लेता है। इसके बाद क्या कह रहा है दोस्तों, बी और सी मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा? किस काम को दोस्तों? ये जो तीस काम है उस काम को बी और सी मिलकर के कितने दिनों में करेगा? तो देखिए बी जो है दोस्तों एक दिन में तीन काम करता है और सी दोस्तों एक दिन में दो काम करता है। दोनों अगर मिल जाएगा दोस्तों तो एक दिन में कितना काम करेगा? एक दिन में दोनों मिलकर के दोस्तों पांच काम करेगा, जबकि टोटल काम है दोस्तों तीस। तो तीस काम करने में बी और सी को कितना दिन का समय लगेगा? तीस में दोस्तों पांच से भाग दे दीजिए, क्या हो जाएगा? तीस में पांच से भाग देंगे तो पांच छह तीस, यानी छह बार में लगेगा। यानी कि दोस्तों इस तीस काम को करने में बी और सी को पाँच छह दिन का समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी इसका मैच कर रहा है। ठीक है, यहीं पे कहता है दोस्तों तीनों मिलकर के कितना दिन में करेगा, तो तीनों को जोड़ देते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को भी आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, धन्यवाद।